सो चलिए दोस्तों, बिल्कुल नई एनर्जी के साथ हम लोग बिल्कुल रापचिक टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, वाहितमल उपचार। रापचिक इसलिए क्योंकि ये जो टॉपिक्स है, ठीक है, अभी मैं आपको दो टॉपिक पढ़ाऊंगा, ये दोनों टॉपिक से पाँच नंबर के क्वेश्चन बनेंगे। ओके, अगर आपकी किस्मत बहुत अच्छी है ना तो सबसे आसान यही है। इस पूरे जो जितने भी बुक है ना, बुक में सबसे आसान बोलेंगे तो यही चीज़ है जो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। एक वाहितमल उपचार और दूसरा बायोगैस संयंत्र, जो आपकी सातवीं आठवीं क्लास से ही लगभग पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है। बहुत आसान है और किस्मत बहुत अच्छा है तो इससे पाँच नंबर क्वेश्चन बन जाएगा, वरना तीन नंबर का तो आएगा। इन दोनों टॉपिक में से एक टॉपिक से क्वेश्चन जरूर आएगा, ठीक है। तो दोनों टॉपिक को बिल्कुल अच्छे से पढ़ना। और कोई भाई मुझे कह रहा था कि सर आप तो सब वीडियो में बोलते हैं कि ये इतने नंबर का होगा, ये इतने नंबर का, ये इतने नंबर का, तो फिर सुनो थोड़ा कि जो हमारा थंबनेल ही है और जो हमारा मोटिव है, ठीक है, केवल ट्वेल्थ क्लास के हिसाब से केवल इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को पढ़ाना, ओके। तो जिन जिन जो टॉपिक्स है जिनसे संभावित क्वेश्चन बन सकते हैं, तो मैं उन सभी टॉपिक्स को टच करता हूँ आपके लिए कि आपको ना जैसे एक बार यहाँ से कंप्लीट कर लो तो आपको किसी और दूसरे वीडियो या दूसरे टीचर के पास जाना नहीं पड़े, ठीक। तो इसीलिए मैं जितना बता रहा हूँ यार, बस ये सब करते जाओ, जितने जितने नंबर के मैं बोल रहा हूँ, कम से कम आपको जो इतनी मोटी मोटी जो बुक दिखती है ना उनसे तो दूर रहना पड़ेगा। मैं जितना पढ़ा रहा इतना पढ़ लो यार, अच्छा नंबर आ जाएगा, मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। मतलब कि अब जो आपका पूरा 344 पेज का आई थिंक बुक है, तो 344 पेज का जो बायोलॉजी का बुक है उस पूरे 344 पेज से क्वेश्चन नहीं ना आएंगे, उस पूरे पेज से क्वेश्चन नहीं आएंगे, केवल कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है जिनसे ही क्वेश्चन बनेगा, ठीक। तो केवल मैं उन्हीं चीज़ को कंप्लीट किया हूँ, तो आप ना निसंकोच रूप से मेरे साथ पढ़ाई कर सकते हैं बिल्कुल। और ऊपर से मैं आपके लिए मेहनत कर करके पूरा ये आपका क्या करवाता हूँ, नोट बनवाता हूँ फिर, ठीक। तो फिर आपको नोट भी यहाँ मिल जाएगा, तो आप ना नोट भी बना लीजिएगा साथ साथ, तो फिर आपका प्रिपरेशन काफ़ी अच्छा बेहतर हो जाएगा, ठीक है। तो आई होप आपको जवाब मिल गया होगा अनिल। तो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, ठीक है। तो हमारा जो अध्याय दस था, मानव कल्याण में सूक्ष्मजीव, तो अब मानव कल्याण में सूक्ष्मजीव और कैसे उपयोग में आ सकते हैं, तो हम लोग जो सूक्ष्मजीव है ना उसका उपयोग अब हम लोग करेंगे वाहित मल के उपचार में। देखिए चैप्टर से ही सारा चीज़ लिंक है। अब जो सूक्ष्मजीव का हम लोग मानव कल्याण में उपयोग कर रहे हैं, तो अब हम लोग क्या करेंगे, वाहित मल उपचार किसकी सहायता से, इस सूक्ष्मजीव की सहायता से। अब कैसे करेंगे वाहित मल उपचार, तो थोड़ा सा किस्सा सुन लीजिए। देखिए क्या होता है कि वाहित मल, पहले तो वाहित मल क्या होता है समझिए थोड़ा, कि शहरों में ना, शहरों में आबादी बहुत ज़्यादा होती है, ठीक है, कमरे छोटे-छोटे होते हैं यूजुअली। अगर आप अगर उतने मतलब क्या बोलना चाहिए, उतने ज़्यादा पैसे वाले रेंट वाले रूम में नहीं रहते तो आपको यूजुअली कमरे छोटे-छोटे मिलते हैं। फिर ऊपर से उनका जो बाथरूम होता है, मतलब टॉयलेट का जो टंकी होता है ना, उनके पास टॉयलेट की टंकी नहीं होती, बिकॉज ऑफ, क्योंकि अगर टंकी बनवाएँ और उसमें एक एक बिल्डिंग में बहुत सारे लोग रहते हैं, ठीक है, तो टंकी बहुत जल्दी भर जाएगा, और टंकी भर जाएगा तो फिर उसका निपटान करने में बहुत प्रॉब्लम जाता है, ठीक। तो इसीलिए क्या किया जाता है कि जो बाथरूम जो है तो बाथरूम से जितना मल जाएगा उसको सीधे नालियों में गिरा दिया जाता है। तो शहरों में जो ये मोटी मोटी जो नालियाँ होती है, ठीक है, उनमें वाहित मल होता है, मतलब बहता हुआ मल, पानी के साथ में मल होगा, वो बह रहा होगा तो उसको हम लोग बोलेंगे वाहित मल। और ये शहरों की नालियाँ इतनी ज़्यादा, मतलब उसमें वाहित मल और कार्बनिक पदार्थ, बीमारियाँ फैलाने वाले सूक्ष्म जीव, धूल मिट्टी कण, ये सब रहते हैं, ये सब बह रहे होते हैं और इनको लास्ट में ले जा करके नदियों में डाल दिया जाता है, ठीक है। तो अब जब नदियों में जाएंगे इतने विषैले पदार्थ तो क्या होगा, जैसे अब सोचिए ना, थोड़ा सा मैं यहाँ पर छोटा जगह है इसमें मैं लिख देता हूँ कि जो वाहित मल है, ठीक है, तो वाहित मल में क्या क्या होगा। पहला तो आपको उसमें क्या होंगे, सूक्ष्म जीव होंगे। कौन होंगे, सूक्ष्म जीव। तो ये जो सूक्ष्म जीव होंगे ना, सूक्ष्म जीव और आपके क्या होंगे, इसमें कार्बनिक पदार्थ भी होते हैं। क्या होते हैं, कार्बनिक पदार्थ। कार्बनिक थोड़ा स्पष्ट नहीं दिख रहा, लेकिन मैं जो आप बोल रहे हैं ना उसे समझने की कोशिश कीजिएगा। तो कार्बनिक पदार्थ है। अब कार्बनिक पदार्थ जहाँ मिले तो सूक्ष्म जीव क्या करेगा, कार्बनिक पदार्थ पे आक्रमण करेगा, और कार्बनिक पदार्थ पे आक्रमण करेगा तो क्या करेगा, इसका पाचन करेगा, कार्बनिक पदार्थ का पाचन करेगा सूक्ष्म जीव। तो पाचन में हम लोग को क्या चाहिए होता है, ऑक्सीजन चाहिए होता है, क्योंकि सूक्ष्म जीव ऑक्सीजन लेगा और कार्बनिक पदार्थ का पाचन करेगा। तो यहाँ हम लोग ऑक्सीजन लगा देते हैं, ठीक है, यहाँ O2, तो ये ऑक्सीजन लेगा और ऑक्सीजन के थ्रू कार्बनिक पदार्थ का पाचन करेगा। तो अब क्या हो रहा कि नालियों में जो बह रहा है इतना इतना पानी, ठीक है, उसमें बहुत सारा कार्बनिक पदार्थ है, बहुत सारे सूक्ष्म जीव हैं, तो सब क्या कर रहे हैं, उसका उपयोग कर रहे हैं, ठीक। तो अब जो पानी है, तो पानी में जो घुलित ऑक्सीजन होता है, पानी में क्या होता है, घुलित ऑक्सीजन, तो पानी में जो घुलित ऑक्सीजन है उसका उपयोग ये सूक्ष्मजीव करेंगे और कार्बनिक पदार्थ को विघटित करेंगे, ठीक है। तो समझिएगा तीन चार टॉपिक्स यहाँ से मतलब पॉइंट्स नहीं कर रहे, तब तो ये पाँच नंबर का क्वेश्चन है, ठीक है। तो समझिएगा पहलुओं को ना, पहले वाहित मल समझे हम लोग कि नदी में मल बह रहा है, ठीक है, तो उसमें पानी भी है, तो उस पानी में जो घुला हुआ ऑक्सीजन है उस ऑक्सीजन का उपयोग सूक्ष्मजीव करता है और कार्बनिक पदार्थ को पचाता है, ठीक। तो अब इससे क्या होगा कि जो वाहित मल है उसमें ऑक्सीजन की सांद्रता बहुत घट जाएगी। अब जिस पानी में ऑक्सीजन नहीं है उस पानी में क्या सूक्ष्म जीव जिंदा रह पाएंगे? मतलब सूक्ष्म जीव कहने का मतलब मछलियाँ हो गए, मेंढक हो गए, जो अन्य जीव हैं, जलीय जीव, वो क्या जिंदा रह पाएंगे? नहीं, क्योंकि मछली जो होता है वो पानी में घुला हुआ ऑक्सीजन का उपयोग करता है। समुद्र में, समुद्र कहने का मतलब नदियों में, तालाबों में, उनमें भी जो भी जो अंदर पौधे होते हैं, काई वगैरह होते हैं, वो भी पानी में घुलित ऑक्सीजन का उपयोग करते हैं। और साथ में आपको उसमें मेंढक आदि है, ये भी अपनी त्वचा के थ्रू क्या करते हैं, ऑक्सीजन को एब्जॉर्ब करते हैं, पानी को एब्जॉर्ब करते हैं। तो अब हम लोग क्या करें, पूरा जो कार्बनिक वाला जितना भी वाटर का नाली है, ठीक है, वाहित मल है, तो वाहित मल सीधे हम लोग नदी में डाल दे रहे हैं। अब पूरे नदी में कार्बनिक पदार्थ भर गया और सूक्ष्मजीव भर गए, तो पूरे नदी का क्या होने लगता है, पूरे नदी में वो ऑक्सीजन खत्म हो जाएगा, ठीक। तो क्या होंगे, अब इससे मछलियाँ मरने लगेंगी, पौधे मरने लगेंगे, मेंढक मरने लगेंगे, तो इससे पूरा एक परितंत्र बिगड़ रहा है।
तो इसी चीज़ को रोकने के लिए हम लोग ना सूक्ष्म जीव का उपयोग करते हैं। तो ये उपयोग कहलाता है वाहितमल उपचार। सूक्ष्म जीव का उपयोग करते हुए हम लोग वाहित मल का जो ऑक्सीजन लेवल जो बहुत कम हो गया उस ऑक्सीजन लेवल को बढ़ाएंगे, तो इसी को हम लोग बोलते हैं वाहितमल उपचार। तो एक और टर्म समझिएगा ना कि वाहितमल उपचार में BOD, यहाँ मैं कहीं लिखा हूँ, ये देखिए, ये होगा BOD, BOD मतलब कि बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। क्या? बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। अब अगर आप किसी पानी को प्रदूषित बोल रहे हो तो कैसे बोलोगे? तो इसके पीछे एक सिंपल सा लॉजिक है कि हम लोग उसका BOD चेक करेंगे। अब BOD जो है, थोड़ा समझिए BOD क्या होता है, इसको बोलते हैं बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड। मतलब कि जो पानी है, ठीक है, हमने वाहित मल गिरा दिया अपने नदी में, ठीक। अब नदी जो है, तो समझिएगा थोड़ा कि नदी है तो नदी में ऑक्सीजन का डिमांड कितना है। तो पहले हम लोग एक बात करते हैं एक स्वच्छ नदी की। अगर स्वच्छ नदी है तो उसको क्या ज़रूरत है ऑक्सीजन की, उसमें तो पहले से घुला हुआ है, तो उसका BOD क्या होगा, कम होगा। बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड मतलब कि ऑक्सीजन की मांग। तो साफ वाला जो नदी है उसमें ऑक्सीजन का मांग ज़्यादा नहीं होगा, मतलब कम होगा। तो ऑक्सीजन का मांग अगर जिस पानी में कम है तो उसको हम लोग बोलेंगे स्वच्छ वाटर, ठीक है, स्वच्छ जल। और जिस पानी में जैसे वाहित मल डाल दिए उसी साफ नदी में, तो अब उसमें कार्बनिक पदार्थ बढ़ गया, सूक्ष्म जीव सारे ऑक्सीजन का उपयोग कर लिए, तो अब पानी में क्या होगा, बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड क्या हो गया, बढ़ गया। मतलब अब पा-, अब पानी में क्या चाहिए, ऑक्सीजन चाहिए, पानी को ऑक्सीजन चाहिए, तो इसको बोल देंगे बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड बढ़ गया है। तो जहाँ बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड बढ़ेगा तो इससे पानी हो जाएगा प्रदूषित। तो एक छोटा सा टर्म मैं आपको और बता देना चाहूँगा ताकि आपको आगे बिल्कुल कोई भी कन्फ्यूजन ना हो और ये बिल्कुल 5 नंबर का जो टॉपिक है ना ये क्लियर हो जाए, ठीक है। भाई लोग साथ में पढ़ते रहो, आपको हर चीज़ क्लियर करता जाऊँगा, ठीक है। एग्जाम में बहुत अच्छा करोगे और एग्जाम से आने के बाद ना कमेंट करके बताओगे कि थैंक यू सर, आपने इतना अच्छा पढ़ाया था, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए सबसे हम लोग देख रहे हैं कि जो BOD है ना, अगर BOD बढ़ गया है मतलब कि ऑक्सीजन इसको ज़्यादा चाहिए, ऑक्सीजन ज़्यादा चाहिए मतलब कि इसमें क्या हो गया है, O2 कम हो गया है, क्लियर। अगर BOD बढ़ गया है तो बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड बढ़ गया है, वाहित मल वाला जो पानी है, नदी है, ठीक है, उसमें क्या हो गया, ऑक्सीजन डिमांड क्या हो गया, बढ़ गया है, ऑक्सीजन ज़्यादा चाहिए मतलब कि जो ऑक्सीजन है वो कम है। तो ऐसे वाटर को हम लोग क्या बोलेंगे, प्रदूषित वाटर बोलेंगे, प्रदूषित, प्रदूषित, क्लियर, ठीक। तो इसको आप ना नोट डाउन कर लीजिएगा कि ऐसा वाटर क्या कहलाता है, प्रदूषित वाटर। देखिए कितना प्यारा कॉन्सेप्ट था, ठीक है, मैंने आपको इतने अच्छे से क्लियर किया है, ठीक। अगर समझ में आ गया ना यार, पता है क्या करना है आपको, क्लियर, तो ठीक। तो प्रदूषित और स्वच्छ वाटर के लिए जस्ट इसका उल्टा हो जाएगा कि BOD आपका घट जाएगा और ऑक्सीजन क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। जल में ऑक्सीजन ज़्यादा रहेगी और BOD कम रहेगा, मतलब ऑक्सीजन डिमांड कम रहेगा, तो वो स्वच्छ जल कहलाएगा। तो इतना चीज़ आप नोट कर लीजिए। अब चलिए अब आपको वाहित मल पता चल गया और बीओडी पता चल गया, प्यारे प्यारे दो कॉन्सेप्ट पता चल गया आपको। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं कि अब इसका उपचार कैसे करें। वाहित मल पता है, ठीक, वाहित मल क्या होता है, प्रदूषित होता है। तो कैसे प्रदूषित होता है ये हमने बीओडी के थ्रू समझ लिया, क्योंकि इसमें ऑक्सीजन की कमी है, उसको ऑक्सीजन चाहिए, मतलब बीओडी ज़्यादा है, ठीक, तो वो प्रदूषित होगा। अब तो अब इसका उपचार करके इस चीज़ को कम कैसे करें, तो देखिए मैंने बताया आपको कि जो वाहित मल है नालियों के थ्रू जा रहा है, ठीक है, तो उसमें कहीं प्लास्टिक डाल दिए, कहीं कोई कंकड़ पत्थर डाल दिए, कुछ भी डाल दिए, ठीक है, तो वाहित मल भी है, साथ में सूक्ष्मजीव भी हैं और उसमें पानी भी है और आपके उसमें धूल कण भी हैं। तो हम लोग क्या करेंगे इसके लिए ना, हम लोग दो टाइप का उपचार करते हैं। जो उपचार है इसमें दो विधियों, मतलब कि दो स्टेप में करते हैं, कहते हैं दो स्टेप। तो एक को बोलते हैं प्राथमिक उपचार, दूसरे को बोलते हैं द्वितीयक उपचार या जैव वैज्ञानिक उपचार। तो इसको थोड़ा समझिएगा ना। तो पहले हम लोग देखते हैं प्राथमिक उपचार। सबसे पहले जितना पानी को हम लोग लेके गए एक टैंक में, क्या आया, ये आ गया आपका वाहित मल, ठीक। तो अब ये वाहित मल को सबसे पहले हम लोग एक टैंक के अंदर ले आए, एक टैंक में ले आए, ठीक है। अब ये जो टैंक है इसको थोड़ा नीचे गड्ढा कर देते हैं, ये ऐसा, क्लियर। तो अब ये जो टैंक है, तो अब इस टैंक में क्या हो रहा है, ये ऊपर ढक्कन खुला रहेगा, क्लियर। तो अब ये जो टैंक है इसमें हम लोग करेंगे प्राथमिक उपचार। जितना वाहित मल आया, ठीक, तो वाहित मल में जितना धूल मिट्टी कण है या जो भी भारी चीज़ है, भारी चीज़ इस नीचे क्या हो जाएगा, बैठ जाएगा, क्लियर। और जो भी आपका अवपंक जो बचेगा, जो भी आपका अवपंक मतलब कि प्रदूषित जो पदार्थ है, अवपंक को अब हम लोग फिर से एक नली के थ्रू क्या करेंगे, अब दूसरे टैंक में भेज देंगे। किस टैंक में भेज देंगे, एक दूसरे टैंक में भेज देंगे, इस प्रकार से ना। ये एक दूसरा टैंक हो गया। अब इस टैंक में क्या करेंगे हम लोग, अब पहला स्टेप यहाँ ख़त्म ना। पहला स्टेप में क्या किया, जितने भी भारी पदार्थ हैं, कड़ मिट्टी पत्थर जो भी है वो सब नीचे बैठ गया। अब केवल वाहित मल बचा। वाहित मल मतलब उसमें पानी और मल पदार्थ है, ठीक है, और सूक्ष्म जीव तो होंगे, ठीक। तो अब ये आगे गया, आगे जाके एक और टैंक में चला गया। अब इस टैंक में क्या करेंगे पता है, हम लोग ना यहाँ से सूक्ष्मजीव डालेंगे। क्या डालेंगे, सूक्ष्मजीव डालेंगे। अभी सुने रहिए, लैंग्वेज आपको इधर मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ हम लोग क्या डाल दिए, सूक्ष्मजीव डाल दिए, और यहाँ ऊपर से ऑक्सीजन भी दे रहे हैं, हवा भी है। तो अब ये सूक्ष्मजीव क्या करेगा पता है, अब ये पानी के वो को नहीं लेगा, पानी में तो वैसे है भी नहीं, पानी में क्या है, ऑक्सीजन तो है ही नहीं। तो हम लोग बाहर का ऑक्सीजन को ये जो सूक्ष्मजीव और कवक डालेंगे, ये कवक और सूक्ष्मजीव बाहर के ऑक्सीजन को लेगा और यहाँ जितने भी कार्बनिक पदार्थ हैं, ठीक है, पूरे कार्बनिक पदार्थ का पाचन करेगा अच्छे से, ठीक। अब क्या होगा, अब जैसे ही ये जो सूक्ष्मजीव है ये कार्बनिक पदार्थ का पाचन करेगा तो क्या होगा, अब जो पानी का जो ऑक्सीजन डिमांड था वो क्या हो जाएगा, घट जाएगा, क्योंकि हम लोग बाहर से इसको ऑक्सीजन दे दिए, तो बाहर से जब इसको ऑक्सीजन दे देंगे तो इसका ऑक्सीजन डिमांड क्या हो जाएगा, घट जाएगा। तो यहाँ हम लोग इसका बीओडी कम कर दिए। फिर अब इतना में ख़त्म नहीं हुआ, ये तो प्राथमिक उपचार ना, ये मैं ये सेपरेट कर दे रहा हूँ, ये कौन सा है, ये प्राथमिक उपचार था, यहाँ फर्स्ट लिख दे रहा हूँ, और यहाँ से सेकेंड उपचार शुरू ना। तो सेकेंड में हम लोग दो उपचार लेते हैं, कितने उपचार, दो उपचार। तो पहला उपचार हमने देख लिया। अब इसके बाद ये जो वाहित मल है, ठीक है, तो इसी वाहित मल को हम लोग एक और टैंक में ले जाएंगे, लेकिन ये टैंक क्या होगा, ऊपर से खुला नहीं होगा, ऊपर से बंद होगा, क्लियर। तो अब ये जो ऊपर से बंद वाला जो टैंक है, ठीक है, अब इस बंद वाले टैंक में सिंपली अब इसके अंदर ही जो बैक्टीरिया होंगे, जैसे देखिए कोई बंद, अगर आपने क्या किया, दही मतलब दूध है, दूध को क्या कर दिया, ढक के रख दिया, ठीक है, और उसको कुछ दिन तक रहने दिया, तो आप खुद देखेंगे उसमें अपने आप लैक्टोबैसिलस आ जाता है और दही में बदल देता है दूध को, ठीक है, दूध का पाचन करके दही में बदल देता है। तो वैसे ही इसको हम लोग पूरा बंद कर देते हैं सब और से। अब इसमें क्या होगा, इसमें अपने आप, अपने आप पहले से क्या करेंगे, जीवाणु आएंगे, वो दूसरे टाइप के जीवाणु होंगे। यहाँ हम लोग खुद जीवाणु डाले थे ना, इसके सिवाय कोई दूसरा जीवाणु आएगा जो बिना ऑक्सीजन के जीवित रहेगा। यहाँ तो ये ऑक्सीजन का उपयोग करेगा, यहाँ बिना ऑक्सीजन का ना। तो अब यहाँ क्या करेंगे, अब यहाँ ऐसे जीवाणु आ जाएंगे, खुद से आएंगे वो, जो क्या करेंगे, अब जो इसमें हम लोग कवक और जो जीवाणु डाले थे ना, इनका पाचन करेंगे। यहाँ हमने जो कवक और जीवाणु डाला, अब ये उनका पाचन करेंगे और उनका पाचन करके सिंपली यहाँ पे उनका पाचन करेंगे तो यहाँ से कुछ गैसें निकलेंगी, ज्वलनशील गैस। क्या निकलेगा, ज्वलनशील गैस। तो ये ज्वलनशील गैस को हम लोग अलग एकत्रित कर लेंगे यहाँ पे, क्लियर। और जो बचा हुआ पदार्थ है, उस बचे हुए जो पदार्थ है इसको अब हम लोग नदियों में डाल सकते हैं, क्लियर। तो यहाँ से हम लोग इसको नदी में डाल देंगे। तो ये मैंने आपको अपने हिसाब से डायग्राम बना के समझाया है, तो आप ना ये चित्र को थोड़ा विस्तार पे कर लेंगे और यहाँ पे प्राथमिक उपचार लिख देंगे। यहाँ पूरा ये दूसरा उपचार का है, पहले वाले में हम लोग बाहर से जीवाणु डालेंगे, यहाँ जीवाणु लिख लीजिएगा, ठीक है, जीवाणु और कवक आदि डालेंगे। ये क्या करेंगे, ये सब इसके बीओडी को कम करेंगे। मैं दूसरा चौक ले लेता हूँ, ये सब इनके क्या करेंगे, बीओडी को कम करेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा छोटा जगह है तो इसीलिए आप मैनेज कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये इसका बीओडी लेवल को घटा देगा। फिर इस बाद अगले टैंक में जाएंगे तो अगला टैंक क्या करेगा, ये सिंपली ये सब तरफ से ना बंद रहेगा, ठीक है, ये सब तरफ से बंद रहेगा और यहाँ जितनी गैसें बनेंगी, ठीक है, तो यहाँ अपने आप जो जीवाणु आएगा वो जीवाणु पहले डाले गए जीवाणु और कवक को खा जाएगा, ठीक। तो इसके बाद जो गैस बनेगी उसको हम लोग अलग पाइप से ज्वलनशील जो गैस होगी उसको ले जाएंगे और कुछ भी उपयोग करेंगे, ज्वलनशील गैस है तो आग उग लगाएंगे, ठीक। अब इसके बाद जो बचा हुआ जो पदार्थ है, अब ये क्या होगा, अब ये स्वच्छ टाइप होगा, तो अब इसको हम लोग सीधे नदी में डाल सकते हैं। अब अगर इसको हम लोग नदी में डालते हैं तो इसका बीओडी, चूँकि बीओडी जो बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड कम, मतलब कि इसमें क्या है, ऑक्सीजन की मात्रा ज़्यादा है, तो ऑक्सीजन की मात्रा ज़्यादा है तो फिर ये क्या है, स्वच्छ है। तो अब इसको अगर हम लोग नदी में डालते हैं तो इससे कोई भी हानि नहीं होगा जलीय जीवों को, क्लियर। तो आई होप यार आपको इतना पूरा प्रोसेस समझ में आ गया होगा। लगता है काफ़ी टाइम हो गया, तो ज़्यादा लंबा वीडियो को नहीं खींचना हम लोग को। तो तुरंत से ना अब हम लोग इसके लैंग्वेज पे आते हैं और मैं ये पुराना चित्र मिटा दे रहा हूँ। आप इसको क्या करेंगे, नोट डाउन कर लेंगे ना, वीडियो पीछे करके नोट करके, ठीक है। तो ये मैंने मिटा दिया ताकि आपको कन्फ्यूजन मत हो, क्लियर, ठीक। अब चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब देखिए हम लोग जितना ये पढ़े ना, ये सब चीज़ यहाँ लिखा है, बस जितना बताया हूँ ना यार, इतना को अच्छे से याद कर लेना भाई, कि अगर अगर ये गलती से तीन नंबर या पाँच नंबर का आ जाए तो आपको बिल्कुल नहीं छोड़ना, जितना मैं बताया हूँ उतना पढ़ लो, ठीक है, बिल्कुल नहीं छोड़ना, बिल्कुल भी नहीं छोड़ना, ठीक। चलिए अब लोग देखते हैं वाहितमल उपचार। तो वाहितमल उपचार शहरों से निकलने वाले नालियों, मैं बस केवल लैंग्वेज पढ़ रहा, आप एकदम अच्छे से सुनिएगा, आपको सब चीज़ समझ में आ जाएगा और मैं आपको दो तीन बार नहीं बताऊंगा।
ठीक, क्लियर। चलिए, शहरों से निकलने वाले नालियों में बड़ी मात्रा में जल के साथ मलमूत्र उपस्थित होते हैं, अतः इन्हें वाहित मल कहते हैं। मैं इसको टिक कर देता हूँ, अतः इन्हें वाहित मल कहते हैं। चूँकि इनमें भारी मात्रा में कार्बनिक पदार्थ व सूक्ष्मजीव होते हैं जो क्या कहते हैं, जो जल के B O D biochemical oxygen demand को बढ़ा देते हैं, अतः जल कैसा हो जाता है, प्रदूषित होता है। इस प्रदूषित होता है। इस जल का नदियों में प्रवाह जलीय जीवों हेतु प्राणघातक होता है। ठीक, कैसा होता है, प्राणघातक। अच्छे अच्छे शब्दों का चयन कीजिएगा, प्राणघातक होता है। अतः वाहित मल उपचार आवश्यक होता है, जिस हेतु हम दो चरणों का उपयोग करते हैं, यहाँ पर दो चरण अपनाते हैं। ठीक है, तो देखिए मैंने कितने सुंदर शब्दों को कितना कंप्रेस करके लिखा हूँ। ठीक है, आप जब लिखेंगे तो इसको बढ़ा के लिख सकते हैं। अगर आप ऐसे कंप्रेस करके लिखते हैं, शब्द बहुत अच्छे डाले हैं, तो आपको पूरा चांसेस बनता है कि आपको बिल्कुल अच्छा नंबर दिया जाए, कि आपका तीन में तीन, पाँच में पाँच नंबर दिया जाए। ठीक है, नहीं तो यूजुअली टीचर क्या करते हैं, आधा एक नंबर काट सकते हैं अपनी इच्छा से। तो अगर आप अच्छे से सारा चीज़ लिखते हैं तो आपका किसी का हिम्मत नहीं बनता कि कोई आपका नंबर काट सके। ठीक, तो हम लोग दो चरणों का उपयोग करते हैं, जितना बताया आपको आई थिंक समझ में आ गया होगा। अब हम लोग देखते हैं, अब इस दो चरणों में से पहला है प्राथमिक उपचार। तो प्राथमिक उपचार में हम लोग क्या करते हैं, वाहित मल में उपस्थित धूल कण आदि को निस्यंद, भौतिक प्रक्रिया है, निस्यंद मतलब बैठा देना, ठीक है, भौतिक प्रक्रिया द्वारा क्या करते हैं, अलग किया जाता है। बचा हुआ प्राथमिक अवपंक, अब जो बचा हुआ क्या है, जो प्राथमिक अवपंक है, इसको द्वितीयक उपचार हेतु दूसरे टैंक में भेज दिया जाता है या फिर स्थानांतरित कर दिया जाता है। ठीक है, धूल कण को हम लोग नीचे बैठा दिया और नीचे बैठना ही निस्यंद कहलाता है, और नीचे बैठ रहा है वो तो खुद से बैठ रहा है ना, तो इसको हम लोग भौतिक प्रक्रिया बोल देते हैं। ठीक है, क्लियर। अब उसके बाद नेक्स्ट है हमारा द्वितीयक उपचार या फिर इसको जैव वैज्ञानिक उपचार। जैव वैज्ञानिक क्यों बोला गया, क्योंकि इसमें हम लोग सूक्ष्म जीवों का उपयोग करेंगे। ठीक, एक बार खुद से सूक्ष्म जीव डालेंगे, सूक्ष्म जीव कवक आदि एक बार खुद से डालेंगे और दूसरी बार में उसी का पाचन दूसरे जीव लोग करेंगे, दूसरे सूक्ष्म जीव करेंगे। ठीक है, तो अब देखिए द्वितीयक उपचार या जैव वैज्ञानिक उपचार, इसमें क्या करते हैं, इसमें सर्वप्रथम अपंक को एक वायवीय टैंक में सूक्ष्म जीव की उपस्थिति में ऑक्सीकृत कर बीओडी को कम किया जाता है। देखिए मैंने आपको जो इतना विस्तार बताया वो एकदम कंप्रेस करके लिखा हूँ, ठीक है, तो शब्दों से डरेंगे नहीं। इसमें सर्वप्रथम अवपंक को एक, एक वायवीय टैंक में सूक्ष्म जीव की उपस्थिति में ऑक्सीकृत कर बीओडी को कम किया जाता है। कहने का मतलब है कि हम लोग एक टैंक में जो भेज रहे थे, जहाँ पे हम लोग पहले से सूक्ष्म जीव डाले हैं, तो देखिए सूक्ष्म जीव की उपस्थिति बोला गया है और इसको वायवीय टैंक, क्योंकि यहाँ हम लोग ऑक्सीजन दे रहे हैं, ठीक है, एक बार में ऑक्सीजन देंगे, दूसरे में डिब्बा बंद कर दे रहे थे, ठीक।
वायवीय टैंक में सूक्ष्म जीव की उपस्थिति में ऑक्सीकृत कर बीओडी को कम किया जाता है। और ऑक्सीकृत किसको कर रहे हैं हम लोग, देखिए कार्बनिक पदार्थ जो था उसी का ना कर रहे थे, ठीक। तो इसी को करके हम लोग क्या करते हैं, बीओडी को कम कर देते हैं। तत्पश्चात इसे वायु रहित, मतलब कि वायु रहित बंद टैंक में भेजा जाता है, जहां विशेष प्रकार के जीवाणु पुराने जीवाणु व कवक का पाचन कर क्या जल ज्वलनशील, यहाँ गैस होना चाहिए, ज्वलनशील गैस का उत्पादन करते हैं। मैं यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है, गैस छूट गया है आपके लिए, हम्म, ये हो जाएगा ज्वलनशील गैस का उत्पादन करते हैं। इस गैस को अलग संग्रहित कर लिया जाता है तथा अब बचे हुए बचे हुए जल को जल स्रोतों में डाल सकते हैं। तो इसका दो एग्जाम्पल आप हमेशा याद रखेंगे, कभी नहीं भूलेंगे। आपको दो नदियां बहुत विशेष तौर पे सुनने को मिली होंगी, एक है गंगा और दूसरी इसी से मिलती जुलती यमुना, ठीक है। तो हम लोग दो जगह ऐसे संयंत्र बनाए हैं, हमारा जो वाहित मल उपचार का संयंत्र जो हमने देखा तो दो जगह बनाए हैं, एक है गंगा एक्शन प्लान और दूसरा है यमुना एक्शन प्लान। तो ठीक, वो कुछ इतने बड़े एरिया पे फैला रहता है, आप देख पा रहे होंगे कि ये आपके गंगा एक्शन प्लान और यमुना एक्शन प्लान कुछ ऐसे दिखते हैं, ठीक है। तो पहला टॉपिक हमारा बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गया है यार। अब हम लोग बिल्कुल इंपॉर्टेंट टॉपिक, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है, हम लोग चलते हैं नेक्स्ट वन जो है हमारा गोबर गैस संयंत्र, ठीक है। गोबर गैस को हम लोग कैसे मतलब कन्वर्ट करते हैं हमारे ज्वलनशील गैसों में और इसका क्या उपयोग है। बिल्कुल आसान सा टॉपिक है यार, आप छठवीं सातवीं में पढ़ते आए हैं, तो चलिए वहाँ चलते हैं। यूजुअली ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो इसको बिल्कुल अच्छे से देखिए। अब इसके बाद नेक्स्ट वन हम लोग आगे गति करते हैं, ठीक। तो चलिए यार अब हम लोग बायोगैस संयंत्र को शुरू करते हैं। तो यार रात काफ़ी हो चुका है, तकरीबन एक बजने को है, ठीक है। तो ये जो राइटिंग है वो थोड़ी सी ख़राब मैंने लिखी है, मतलब जल्दी जल्दी में, तो यार मैं एक बार बताऊंगा उसको आप समझ जाइएगा, ठीक है। एक भाई बोल रहे थे कि सर वीडियो का जो साउंड है वो अच्छा नहीं है, तो उसने बहुत एग्रेसिव लैंग्वेज का उपयोग किया था जो मेरे को यूजुअली पसंद नहीं आया, ठीक। तो यार बोलना बहुत आसान होता है, ठीक है, यहाँ पर करना बहुत मुश्किल होता है। कि यार अपना टाइम निकालो, बिल्कुल जो आप एक एक वीडियो देख रहे हैं ना, ये दो से ढाई घंटे के अंदर बनती है, जो एक एक वीडियो आप देखते हैं दस पंद्रह मिनट की, ठीक है। बहुत मेहनत करना पड़ता है यार, किसी को भी बोल देना बहुत आसान है कि सर ऐसा है वैसा है, और एक्चुअल में मैंने देखा कि यार साउंड क्वालिटी तो बिल्कुल सही है, मेरे को तो कहीं कोई गड़बड़ नहीं मिला, ठीक। तो फिर अगर कोई गड़बड़ है ना यार, तो आप एक बार मेरे को बता दिया करो ना कि सर आप ज़्यादा स्पीड बोलते हो या कुछ और करते हो, तो मेरे को बता दिया करो, लेकिन थोड़ा अच्छे लैंग्वेज का उपयोग किया करो ना, वो थोड़ा ठीक लगता है। एग्रेसिव होकर के कुछ भी बोलना थोड़ा अच्छा नहीं लगता ना यार, आपके गुरु हैं हम यार, आपको शिक्षा दे रहे हैं, गुरु हैं हम आपके, तो ठीक है। आगे बढ़ते हैं। शिक्षा ना बहुत ज़रूरी होती है, ठीक है।
बहुत ज़रूरी। तो यार अच्छे से पढ़ लो, अभी मौका है। जैसे आप बारहवीं क्रॉस करोगे ना, आपको कुछ समझ में नहीं आएगा कि मैं करूँ क्या, ठीक है। आप बिल्कुल लाचार हो जाएंगे, बिल्कुल लाचार, आपको समझ में भी नहीं आएगा बारहवीं पास करने के बाद। यार पार करो तो एक बार बारहवीं, तो उससे पहले जितना काम है ये अच्छे से कर लो ना। बारहवीं के बाद तो पता नहीं क्या, कुछ समझ नहीं आता, सही बोलो ना, कुछ समझ नहीं आता कि यार अब करें क्या। तो अभी जब तक ये काम है ना तब तक इसको कर लो, पढ़ाई का काम है, अच्छे से पढ़ लो ना, आगे भी कुछ अच्छा मिल जाएगा, वो भी अच्छा कर लोगे आप। तो यार परेशान नहीं होना, तो अभी कर लो, ठीक है। चलिए हम लोग शुरू करते हैं biogas sayantra. तो सबसे पहले मैं आपको संयंत्र बना के बताता हूँ, इसकी पूरी क्रियाविधि बता दूंगा और आपको एक बार ये पढ़ के भी बता दूंगा। तो ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, ये उतना ज़्यादा खतरनाक नहीं है पहले जितना, ठीक है। पहले वाला तो बड़ा खतरनाक और मज़ेदार था, ठीक। क्वेश्चन भी बनता है भाई मज़ेदार, तब तो मज़ेदार था। देखिए सबसे पहले आप क्या करेंगे, एक छोटा टैंक बनाएंगे, इसका चित्र पूछता है। सबसे पहले आप क्या करेंगे, एक छोटा सा ऐसे टैंक बना देंगे। इस टैंक से एक दूसरे टैंक के लिए नली ले जाएंगे और यहाँ पे क्या होगा, एक बड़ा टैंक बना देंगे। ये देखिए ये कुछ ऐसा होगा, ठीक है। ये एक बड़ा टैंक हो गया, इसको हम लोग फिर से क्या करेंगे, यहाँ ऊपर एक गैप छोड़ते हुए इसको जोड़ देंगे, क्लियर, ठीक। अब इस गैप के थ्रू हम लोग यहाँ अलग से एक और छोटा टैंक बना देंगे, ठीक है, क्योंकि हम लोग को गोबर डालना और निकालना भी तो है भाई, क्लियर। इतने टैंक बना लिया हमने। अब ये जो टैंक है, पहले इसको हम लोग एक गोलाकार डंबल शेप दे देंगे, इधर से एक डंबल शेप दे देंगे और हम लोग क्या करेंगे, अब यहाँ पे एक डाइजेस्टर लगा देंगे, ये कुछ इस टाइप से, ठीक है, ऐसा। हम्म, और यहाँ से हम एक नली ले जाएंगे कि यहाँ से जो भी ज्वलनशील गैस निकले उसको हम लोग क्या कर लें, अलग कर लें। हम्म, तो ये हो गया नली। तो अब देखिए थोड़ा समझने की कोशिश कीजिएगा क्या हो रहा। ये जो है यहाँ पर हम लोग डाल देंगे अपना, मैं दूसरे पेन का उपयोग करता हूँ। यहाँ है हम लोग गोबर और पानी डाल देंगे। क्या डाल देंगे, गोबर, गोबर धन जल ना, गोबर धन जल। तो यहाँ हम लोग थोड़ा छोटा लिखा हूँ, ठीक है, गोबर और पानी डाल देंगे। अब ये दोनों मिक्स होकर के यहाँ जाएंगे। अब ये देखिए पूरा बंद है डिब्बा, क्या है, बंद है। तो अब ये जो बंद डिब्बा है तो यहाँ हम लोग ये डाल दिए, पूरा गोबर पानी डाल दिए, ठीक है। तो अब यहाँ से जितना भी गैस बनेगा, अब धीरे धीरे, अब इसमें थोड़ा सुनिएगा ना कि क्या होता है कि जो पशु होते हैं, ठीक है, पशु जो पशु होते हैं, जैसे कि स्पेशली गाय की अगर हम लोग बात कर लें, गाय ले लें, तो क्या करता है गाय, वो घास खाता है, पत्तियाँ खाता है, हरी हरी चीज़ें खाता है, ठीक है। तो वो ना जो पत्तियों में जो सेल्यूलोज होगा, पूरे पौधे में सेल्यूलोज होता है, तो उसके जो आंत है, उसके आंत में क्या होता है, जो गोबर बनेगा उसमें भी सेल्यूलोज बहुत ज़्यादा होगा। तो गोबर में सेल्यूलोज तो ज़्यादा होता है, लेकिन सेल्यूलोज को जो पचाने वाला बैक्टीरिया है, जिसको हम लोग मैथेनोजन बोलते हैं, ठीक है, मैथेनोजन बैक्टीरिया, यहाँ लिखा हुआ है methanogen jivanu या मैथेनोजन बैक्टीरिया। इसका साइंटिफिक नेम आप बिल्कुल कभी नहीं भूलेंगे, वो है मेथेनोबैक्टीरियम। क्या, मेथेनोबैक्टीरियम। तो ये बैक्टीरिया ना जो पशु है ना उसके आंत में होता है, ठीक है। तो उसके आंत से उस जो घास खाया, घास घास उसके आंत में गया, तो उसके आंत में ही क्या होगा, उसके अमाशय, स्पेशली अमाशय ना, अमाशय में होता है मेथनोजन बैक्टीरिया। तो अमाशय में मेथनोजन बैक्टीरिया है और घास आ गया, वो घास और मेथनोजन बैक्टीरिया मिलके क्या बनाया, गोबर बनाया, उस गोबर को गाय निकाल दिया, ठीक। अब उस निकाला हुआ गोबर को हमने यहाँ डाल दिया, तो जो गोबर है इसमें पहले से ही सूक्ष्मजीव मेथेनोजन है, क्या है, मेथेनोजन। तो ये गोबर पानी अच्छे से घोल लिए, इसको डाल दिया, ठीक। तो यहाँ पर ये ये जो टैंक है इसको हम लोग बोलते हैं डाइजेस्टर, क्या बोलते हैं, डाइजेस्टर, डाइजेस्टर, ठीक है, डाइजेस्टर। तो अब ये जो डाइजेस्टर है ना, इस डाइजेस्टर में मेथनोजन बैक्टीरिया क्या करेगा, अब गोबर में जितने भी सेल्यूलोज हैं, ठीक है, तो उन सेल्यूलोज का पाचन करेगा। अब सेल्यूलोज का पाचन करेगा तो यहाँ सिंपली आपका कुछ गैसें निकलेगी, जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगा, फिर आपका मेथेन निकलेगा, सी एच फोर कहते हैं मेथेन को। तो ये सब इंस्टेक्स्ट्रा ना यहाँ पे गैसें निकलेंगी, हाइड्रोजन गैस भी निकलेगा, तो ये सब गैसें यहाँ से निकलेंगी। और ये कैसी गैस होती हैं, ये सब होती है ज्वलनशील गैस। ज्वलनशील गैस इसको हम लोग अलग एकत्रित कर लेंगे। अब जो बचा हुआ स्लज है, ठीक है, यहाँ जो बचा हुआ जो बचा हुआ रहेगा उसको स्लज बोल देंगे। स्लज मतलब कि एक प्रकार का खाद। तो अब ये खाद ना जैसे जैसे इधर से गैस भरते जाएगा, ठीक है, तो इधर भी प्रेशर बनेगा, तो ये इधर से आके ना इधर अलग हो जाएगा, क्लियर। तो फिर यहाँ से हम लोग खाद को अलग निकाल लेंगे, यहाँ से नया डालेंगे। तो इस प्रकार से क्या करते हैं हम लोग पूरा प्रोसेस चलाते रहते हैं। तो ये एक है बायोगैस संयंत्र, तो इसी चीज़ को यहाँ लिख लेंगे आप, यहाँ नीचे लिख लेंगे बायोगैस संयंत्र। अब इसको एक बार मैं पढ़ के बता देता हूँ, ठीक है। एक शब्द अभी आपको बिल्कुल नया मिलेगा, पशु विष्ठा, मतलब गोबर। पशु का जो मल है उसको हम लोग क्या बोल देंगे, पशु विष्ठा कह देंगे। तो गोबर में भरपूर मात्रा में सेल्यूलोज व कार्बनिक पदार्थ समेत methanogen jivanu होता है, जिसका वैज्ञानिक नाम मेथेनोबैक्टीरियम होता है। इसका वैज्ञानिक नाम से क्वेश्चन पूछता है कि वह कौन सा जीवाणु है जो आपका बायोगैस संयंत्र में उपयोग किया जाता है, उसका साइंटिफिक नेम लिखिए, वो कैसे काम करता है और इसका क्या उपयोग है। इस टाइप से आपको तीन चार क्वेश्चन बना के दे देगा, ठीक। चलिए तो आपको एक बार फिर पढ़ा पढ़ा के बता देता हूँ कि पशु विष्ठा में भरपूर मात्रा में सेल्यूलोज व कार्बनिक पदार्थ समेत methanogen jivanu होता है, जिसका वैज्ञानिक नाम मेथेनोबैक्टीरियम होता है, ये उपस्थित होते हैं, ठीक है। इसे जल समेत गोबर, यहाँ देखिए अब हम लोग बायो संयंत्र की बात कर रहे हैं ना, तो अब ये जो पूरा गोबर है, तो गोबर और मेथेनोबैक्टीरियम को इसे जल समेत गोबर जैसे संयंत्र में डाल दिया जाता है। गोबर समेत, रुकिए थोड़ा ना, इसे जल समेत, जल के साथ में गोबर गैस संयंत्र, ये संयंत्र का नाम है ना, आप कंफ्यूज नहीं होंगे, मैं अभी कंफ्यूज हो जा रहा था यार, मेरे को नींद भी आ रहा है थोड़ा थोड़ा, ठीक है।
मैं थक भी गया हूँ, तो यहाँ देखते हैं कि क्या है कि इसे जल समेत गोबर गैस संयंत्र में डाल दिया जाता है। यह संयंत्र चारों ओर से बंद होता है। यहाँ methanogen jivanu सक्रिय होकर कार्बनिक पदार्थ का पाचन कर हाइड्रोजन, मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड जैसे ज्वलनशील गैस का उत्पादन करते हैं। इन्हें हम अलग एकत्रित कर लेते हैं तथा बचा हुआ पदार्थ आपका खाद के रूप में खेतों में उपयोग किया जाता है। ठीक, तो देख लीजिए यार कि आपको साउंड प्रॉब्लम ना आए, नॉइस मत आए ज़्यादा करके। मैं आपको रात को भी शूटिंग करता हूँ, तो आज तो काफ़ी रात भी हो गया और मैं थक भी गया हूँ, मेरे थोड़ा सोने का भी टाइम हो रहा है, ठीक है। तो यार अब स्पेशली मैं आपके लिए इतना मेहनत करता हूँ, देखिए आपको जितना पढ़ाया है, ठीक है, जितने मिनट का वीडियो देख रहे हैं जस्ट इसका दोगुना टाइम लगभग मेरे को इसका नोट प्रिपेयर करने में लगता है, ठीक है। और उतना ही समय फिर मेरे को आपको एडिटिंग करने, फिर यूट्यूब में अपलोड करने, फिर टाइटल टैग डालने में लगेगा, फिर साथ में आपका और समय लग जाएगा कि आपका थंबनेल क्रिएट करो, ठीक है। तो बहुत मेहनत करना पड़ता है यार आपके वीडियोस के लिए। तो फिर प्लीज़ यार मेरा आगे से रहेगा कि यार थोड़े अच्छे शब्दों का प्रयोग किया करो ना, मैं भी इतना मेहनत करता हूँ और फिर कहीं कुछ भूल चूक हो जाए तो माफ़ करना यार, इंसान है, गलती तो हो जाती है, ठीक है। तो यार मेरे को भी माफ़ करना अगर कोई गलती हो तो यार, लेकिन थोड़े अच्छे शब्दों का प्रयोग किया करो, ठीक है। देखिए क्या होता है कि अगर आप ना अच्छे शब्दों में बात करेंगे तो हर कोई खुश रहेगा, ठीक, हर कोई आपके पास आना चाहेगा। उसी को आप गाली गलौज करो ना, कौन आपके पास आएगा, कोई तो आपसे बात भी नहीं करना चाहेगा, सही है। तो इसीलिए मेरे को पता चल गया कि वो जो भाई थे वो उनका पढ़ने लिखने में कोई इंटरेस्ट नहीं है, तो फिर वो दुनिया भर के काम कर रहे हैं, ठीक, या पढ़ भी रहे हैं तो फिर पता नहीं क्या प्रॉब्लम है। तो बाकी मेरे को साउंड तो ठीक लगता है, अगर आपको कोई साउंड में कोई प्रॉब्लम है ना मेरे को बता दिया कीजिए। हाँ इतना तो मैं जानता हूँ कि यार कि मैं स्पीड बोलता हूँ तो बीच में जो छोटा छोटा शब्द रहता है ना वो नहीं बोल पाता मैं, या फिर जल्दी जल्दी में वो छूट जाता है, ठीक। लेकिन मेरी भी कोशिश रहती है, मैं भी कोशिश करता कि थोड़ा धीरे बोलूँ यार। अब आप लोग का भी टाइम बहुत प्रीशियस है ना, तो फिर मैं भी आपसे बहुत ज़्यादा बातें नहीं कर सकता, ठीक। तो जो भी मैं एक्स्ट्रा बातें जो करता हूँ उसको मैं स्पीड में चलाता हूँ, ठीक है, ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना आ जाए, हर चीज़ आप सुनें। और मेरी हर वीडियो में कोशिश रहती है कि आपको किसी न किसी तौर पे मोटिवेट किया जाए, ठीक, ताकि आप पढ़ाई लिखाई में ध्यान दें यार। तो बस यही बोल रहा हूँ, यही समय है यार, कर लो, नहीं तो फिर इस 12th के बाद कुछ समझ नहीं आएगा कि क्या करें क्या नहीं करें, ठीक है। और सबसे बड़ी बात ये होती है कि अगर जब आपका कम परसेंट आ जाए ना तो आपको तो शर्म आएगा, साथ में आपके जो पेरेंट्स हैं ना उनसे भी कोई पूछ दिया कि हाँ अंकल आपके बेटे का क्या हुआ है, आपकी बच्ची का क्या हुआ, तो उनको भी शर्म आ जाएगा कि यार 40-45% ये सब कोई परसेंट नहीं होता भाई। तो यार अब बायोलॉजी जैसा सब्जेक्ट है, आई स्पेशली मैं अपना बताता हूँ कि बायोलॉजी में ना हर कोई 90 प्लस कर सकता है, हर कोई 90 प्लस कर सकता है, बस एक जुनून होना चाहिए। बहुत आसान है यार, बस एक बार पढ़ लो ना, इतनी छोटी छोटी सी चीज़ है, 90 प्लस करने में क्या दिक्कत है। अब ये रहे बायोलॉजी की बात, और साथ में आप अगर हिंदी चाहें तो हिंदी में भी 90 प्लस कर सकते हैं, क्योंकि हिंदी भी आसान लगता है, स्पेशली मेरे को ये दोनों सब्जेक्ट बहुत आसान लगता है, ठीक है। तो इसीलिए मैं इन दोनों में यार ये होता, हमारा थोड़ा हिंदी के एग्ज़ाम कोविड टाइम के चक्कर में प्रॉब्लम गया, तो फिर एवरेज निकाल के मेरे को हिंदी में मिला था 82 मार्क्स मिले थे, एटी टू मार्क्स, ठीक है। और बायोलॉजी में मेरे को 95 मिला था, 95, ठीक है। अपने यहाँ पे मैं टॉप किया था और साथ में मैंने और भी जो थे हमारे हॉस्टल में उनको भी पढ़ाया था, ठीक है। तो वो भाई लोग का भी कितना अच्छा, एक जन का तो 91 आ गया, ठीक है, 91, मुकेश का 91 आया। और फिर और दोस्त लोग थे उनका भी सबका 85 से प्लस था, पता है, 85 प्लस। तो लोग जब रिजल्ट आने के बाद मेरे को थैंक यू बोले तो वो जो सुकून था ना, वो बस एक अलग ही सुकून था, ठीक है। तो इसी के चक्कर में मैं ना क्या आपको पढ़ा पा रहा हूँ कि इन लोग का भी थैंक यू था, फिर आप लोग का भी इतना अच्छा अच्छा कमेंट्स आता है तो मेरे को अच्छा लगता है, ठीक है। तो बस यार अच्छे अच्छे कमेंट करो, मेरे को भी मोटिवेट रखो और आप लोग भी मोटिवेट रहो और पढ़ाई करो यार। जब बताओगे कि हाँ भाई, अपने घर वालों को बोले कि हाँ I have achieve 90 plus marks, ठीक, हिंदी में, बायोलॉजी में और जो आसान लगता है उसमें, ठीक है, तभी ना आप उसको आसान बोलेंगे जब आप उसमें बहुत अच्छा करें, ठीक। तो मेरे लिए तो वही आसान है जिसमें मैं बहुत अच्छा करूँ, अच्छा क्या बहुत ही अच्छा, ठीक। तो बहुत अच्छा करिए जो आसान है, और जो कठिन है उसमें कोशिश कीजिए कि आप कुछ अच्छा कर पाएँ या कम से कम पास हो पाएँ, ठीक। तो ऐसा कोशिश रहिएगा, ऐसा कोशिश रखिएगा। तो आपको मोटिवेट करने और आपको बिल्कुल अच्छे से पढ़ाने के लिए मैं हूँ। और ये वीडियो लेक्चर 30-35 मिनट का हो गया यार, तो बहुत ज़्यादा बातें नहीं करते हैं। तो चलिए यार, एक वीडियो लेक्चर और बनेगा इस चैप्टर का। अब मोबाइल रख दीजिए और काफ़ी रात हो गया तो आप भी जाके सो जाइए, ठीक है। तो अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए आप बिल्कुल अच्छे से तैयारी कीजिए। और आगे का वीडियो लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है जिसमें हम लोग एक एक नंबर का क्वेश्चन पढ़ेंगे, ठीक, उससे एक एक नंबर के क्वेश्चन बनते हैं। तो आपको 90 प्लस का टारगेट है, तो आपको एक नंबर भी नहीं छोड़ना। तो अगला वीडियो लेक्चर भी जरूर कंप्लीट कीजिएगा, नोट बनाइएगा और अच्छे से पढ़िएगा। आपके एग्जाम के प्रिपरेशन के लिए आपको बिल्कुल all the best, ठीक है।